नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। आज हम आपको हार्ट के ब्लॉकेजेस को खोलने के लिए कुछ घरेलू नुस्खों के बारे में बताएंगे। हार्ट ब्लॉकेज की समस्या दिल की धड़कन से जुड़ी बीमारी है। गलत खान-पान के कारण लोगों में हार्ट ब्लॉकेज की समस्या हो जाती है। हार्ट ब्लॉकेज होने पर लोग महंगी दवाओं का सेवन करते हैं, लेकिन इसकी बजाय आप कुछ नेचुरल फूड से भी ब्लॉकेज की समस्या को दूर कर सकते हैं। हार्ट ब्लॉकेज के लक्षणों में मुख्यतः चक्कर आना या फिर बेहोश हो जाना, सर दर्द रहना, थोड़ा काम करने पर भी थकान महसूस होना, छोटी सांस आना, सीने में दर्द रहना आदि होता है। तो चलिए दोस्तों, आज हम आपको इस समस्या से निपटने के लिए कुछ घरेलू नुस्खों के बारे में बताएंगे। सबसे पहले एक निवेदन उन सभी दर्शकों से जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं, कृपया हमारे चैनल की सदस्यता को ज़रूर ले लें ताकि आप हमसे जुड़े रहें, हमारे द्वारा दी गई जानकारी को रोज़ देख पाएँ और उनसे फ़ायदा भी उठा सकें। साथ ही सही जानकारी के लिए इसे अंत तक ज़रूर देखिएगा। हार्ट ब्लॉकेजेस में आप दालचीनी का उपयोग भी कर सकते हैं। यह बेकार कोलेस्ट्रॉल को शरीर से कम करती है और हार्ट को मजबूती प्रदान करती है। इसमें ऑक्सीडाइजिंग तत्व होते हैं। इसके नियमित रूप से इस्तेमाल से सांसों की तकलीफ दूर होती है और दिल की बीमारियां भी कम होती हैं। अलसी का बीज रक्तचाप और सूजन को कम करने में आपकी मदद कर सकता है। यह अल्फानिलोलिक एसिड के सबसे अच्छे स्रोतों में से एक है। यह बंद धमनियों को साफ रखने और पूरे दिल के स्वास्थ्य में सुधार करने में भी मदद करता है। आप हार्ट ब्लॉकेजेस के लिए अनार का सेवन भी कर सकते हैं। इसमें फाइटोकेमिकल्स होते हैं जो एंटीऑक्सीडेंट्स के रूप में धमनियों की परत को क्षतिग्रस्त होने से रोकता है। इसके लिए रोजाना एक कप अनार के रस का सेवन जरूर कीजिए। नींबू विटामिन सी से भरपूर एक शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट्स होता है जो रक्तचाप में सुधार लाने और धमनियों की सूजन को कम करने में मदद करता है। इसके अलावा नींबू ब्लड कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम करने और रक्त प्रवाह में ऑक्सीडेटिव के नुकसान को रोककर धमनियों को साफ रखता है। इसके लिए आप गुनगुने पानी के एक गिलास में थोड़ा सा शहद, काली मिर्च पाउडर और एक नींबू का रस मिला लीजिए।
कुछ हफ्तों के लिए दिन में एक या दो बार इसका सेवन कीजिए, इससे आपको फ़ायदा होगा। तो दोस्तों, यदि आपको आज की हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। इसे देखने के लिए आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद।